साथियों, एक बार HRSV education and motivation YouTube channel पर आप लोगों का फिर से स्वागत है। जैसा कि साथियों, दो चरण में प्रथम मॉड्यूल से लेकर के छः मॉड्यूल तक के प्रशिक्षण कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि तीसरे चरण का पहला मॉड्यूल मॉड्यूल नंबर सेवन, विद्यालय आधारित आकलन की मुख्य प्रश्नोत्तरी जो अंतिम भाग पर दी गई है। यहाँ से आपको मुख्य प्रश्नोत्तरी 10 में 10 क्वेश्चन कंप्लीट मिल जाएंगे और इन 10 क्वेश्चनों को करने के लिए आपको वीडियो के अंत तक बने रहना होगा, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी होती है। इन प्रश्नोत्तरियों में 60% मार्क्स लाना अनिवार्य है। तो साथियों, यदि आप इस YouTube channel पर पहली बार जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि निष्ठा प्रशिक्षण से जुड़ी हुई अपडेट्स आपको मिलती रहें। अब ज़्यादा समय न लेते हुए प्रारंभ करते हैं पहला क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। साथियों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, गणित में सीखने की अक्षमता का आकलन निम्नलिखित परीक्षणों में से किसके द्वारा उचित रूप से किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर एक, अभिक्षमता परीक्षण, एप्टीट्यूड टेस्ट। ऑप्शन बी, नैदानिक परीक्षण। ऑप्शन सी, छानबीन स्क्रीनिंग परीक्षण। ऑप्शन डी, उपलब्धि अचीवमेंट परीक्षण। गणित में सीखने की क्षमता का आकलन निम्नलिखित में से नैदानिक परीक्षण आंसर करेक्ट होगा, option number B. And next question, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित कर पढ़ती पढ़ती है, फिर छात्रों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाते हुए समायोजित करती हैं। वह कर रही हैं। एक शिक्षिका हैं, कार्य योजना के तहत सीखने के रूप में आकलन, ऑप्शन बी सीखने का आकलन, ऑप्शन सी सीखने पर आकलन, ऑप्शन डी सीखने के लिए आकलन। तो साथियों, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित कर पढ़ाती हैं और फिर छात्रों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाते हुए समायोजित करती हैं। सीखने के लिए आकलन यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर टू का। एंड थर्ड नंबर क्वेश्चन में सतत और व्यापक आकलन आवश्यक है। सतत और व्यापक आकलन में क्या आवश्यक है? ऑप्शन ए शिक्षा बोर्ड की जवाबदेही को कम करने के लिए, ऑप्शन बी शिक्षण के साथ परीक्षणों को सुधारने या फाइन ट्यूनिंग के लिए, ऑप्शन सी ये समझा समझना के लिए कि कैसे अधिगम को अवलोकन, रिकॉर्ड और बेहतर बनाया जा सकता है। अधिक बार बार त्रुटियों की तुलना में कम बारंबार त्रुटियों को ठीक करने के लिए व्यापक और सतत आकलन हेतु आवश्यक है यह समझना कि कैसे अधिगम को अवलोकन, रिकॉर्ड और बेहतर बनाया जा सकता है। Option C is the correct of this question. निम्नलिखित में से कौन सा एक उपर्युक्त प्रारंभिक आकलन कार्य नहीं है? प्रारंभिक आकलन एस्टिमेशंस कार्य नहीं है। ऑप्शन ए खुले ओपन एडेड प्रश्न, सेकंड परियोजना प्रोजेक्ट पर आधारित प्रश्न, तीसरा अवलोकन, चौथा छात्रों की रैंकिंग। छात्रों की रैंकिंग प्रारंभिक आकलन कार्य नहीं है, ये छात्रों की रैंकिंग अंतिम आकलन में आता है, इसलिए option D is the correct answer होगा। कक्षा में समूह गतिविधियों द्वारा छात्रों में निम्नलिखित में से किसे विकसित किया जाता है? कक्षा में समूह गतिविधियां जो ग्रुप एक्टिविटीज करवाई जाती हैं उनमें से सहयोग, अनुशासन, नेतृत्व की भावना, उत्साह की भावना। तो कक्षा में ग्रुप एक्टिविटीज कराने के लिए निम्नलिखित में से किसे विकसित किया जा सकता है? यहाँ कोऑर्डिनेशंस होना अति आवश्यक है। जब कोऑपरेशंस होगा तो ही हम यहाँ पे सामूहिक गतिविधियाँ करवा सकते हैं। अनुशासन, नेतृत्व क्षमता की भावना, उत्साह की भावना, ये विकल्प करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र अधिगम मानदंड या बेंचमार्किंग हिस्सा हैं। लर्निंग मेजरमेंट बेंचमार्किंग के हिस्सा हैं छात्र। सीखने पर आकलन, सीखने के रूप में आकलन, सीखने के लिए आकलन, सीखने का आकलन।
छात्र अधिगम मापदंड मानदंड बेंचमार्किंग हिस्सा हैं। सीखने का आकलन, option D is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सी विद्यालय आधारित आकलन एस बी ए की मुख्य विशेषता है? एस बी ए का फुल फॉर्म होता है साथियों school based estimation, school based estimation. तो यहाँ पर विद्यालय आधारित आकलन एस बी ए की मुख्य विशेषता प्रशिक्षण, ड्रिल आधारित गतिविधि, योग्यता आधारित गतिविधि, सामग्री आधारित गतिविधि, शिक्षक केंद्रित गतिविधि। विद्यालय आधारित आकलन एस बी ए की मुख्य विशेषता योग्यता आधारित गतिविधि है, एलिजिबिलिटी टेस्ट बेस्ड एक्टिविटीज है। यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकलन का उद्देश्य क्या है? किसी चीज़ की गुणवत्ता के बारे में निर्णय लेना, किसी एक विषय में छात्र का परीक्षण करना, छात्रों की उपलब्धियों का आकलन करना, किसी छात्र को अंक प्रदान करना। यहाँ पर आकलन की बात हो रही है, ना कि छात्रों की हो रही है। तो आकलन किसी भी वस्तु का किया जा सकता है, किसी चीज़ की गुणवत्ता के बारे में निर्णय लेना, यह आकलन का मुख्य उद्देश्य है। Option A is the right answer. Next question, निर्देश के अंत में उपलब्धि का आकलन करना सीखने के रूप में आकलन है, नैदानिक आकलन है, सीखने का आकलन है, सीखने के लिए आकलन है। निर्देश के अंत में उपलब्धि का आकलन है, अचीवमेंट का आकलन है। यहाँ सीखने का आकलन कि बच्चों ने कितना किसी चीज़ को रिक्वायर किया, सीखा कितना, लर्न हुआ, यहाँ पर सीखने का आकलन से संबंधित उपलब्धि का आकलन है। Option C the correct answer. Next question, अधिगम को अनुवीक्षक आकलन हिस्सा है। अधिगम का अनुवीक्षक आकलन हिस्सा है। सीखने का आकलन का, सारांशित आकलन का, नैदानिक आकलन का, रचनात्मक आकलन का। यह आकलन के चार प्रकार हैं, जिनमें से अधिगम का अन्वीक्षक आकलन रचनात्मक आकलन का हिस्सा है। यहाँ चौथा ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह से हमने यहाँ पे सबमिट किया साथियों। तो टेन बाई टेन, दस में से दस क्वेश्चन यहाँ पर करेक्ट हुए, तो हंड्रेड परसेंट आपने इसका जवाब दिया। साथियों, यह वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो के अंत में लाइक ज़रूर करें और साथियों को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक साथियों को इस प्रशिक्षण को मॉड्यूल सेवन करने में।